receptionist से PepsiCo की CEO तक कैसे indira nooyi ने पाया सक्सेस, कैसे indira nooyi को PepsiCo कंपनी में काम मिला और indira nooyi महीने में कितना कमाती है, आज PepsiCo कंपनी कौन कौन सा प्रोडक्ट बनाता है और pepsi कितना प्रोडक्ट का मालिक है, ये सब कुछ जानते हैं इस वीडियो में। जब विश्व में बिजनेस के क्षेत्र में महिलाओं का नाम लिया जाएगा तो बिना किसी शक के indira nooyi का नाम लिया जाता है। इंदिरा PepsiCo का नेतृत्व करने वाली पहली महिला है। हाल ही में उन्होंने अपने CEO पद से रिजाइन दे दिया, जिसकी वजह से एक बार फिर वो चर्चा में आ गई हैं। भारत में बेहद साधारण परिवार में पली बड़ी indira nooyi ने कैसे PepsiCo का CEO बना, आइए जानते हैं। indira nooyi जीवन। इंदिरा कृष्णमूर्ति नूई का जन्म 28 अक्टूबर 1955 में तमिलनाडु के मद्रास शहर में एक तमिल परिवार में हुआ था। अभी इसका नाम चेन्नई है। उनके पिता स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद में एम्प्लॉय थे और उनके दादा जिला न्यायाधीश थे। इंदिरा और उनकी बहन चंद्रिका का पालन पोषण उनकी मां ने ही किया। वो अक्सर बचपन में उनसे पूछा करती थी कि वो बड़े होकर क्या बनना चाहती हैं। मां की इसी बात ने उन्हें सोचने पर मजबूर किया। वो अब ज्यादा सोचने लगी कि उनके लिए क्या बनना सबसे बेहतर होगा। indira nooyi तो ज्यादा सोचने लगी, लेकिन आप ज्यादा मत सोचो। सब्सक्राइब करने के लिए आपके वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह की अमेजिंग वीडियोस लाता रहूंगा आपके लिए। जरूर सब्सक्राइब करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ से। नूई के दादाजी एक जज थे। अगर नूई को कुछ काम देते थे, उसे उनके मुताबिक न कर पाती तो कागज पर 200 टाइम्स माफी मांगने को कहते थे। इसकी वजह से उनका काफी मनोबल बढ़ गया। एजुकेशन। नूई की प्रारंभिक शिक्षा मद्रास के Holy Angels Anglo Indian higher secondary school में हुई। इसके बाद उन्होंने 1974 में मद्रास के क्रिश्चियन कॉलेज से फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स विषय में ग्रेजुएशन की और फिर इंडियन इंस्टीट्यूट में ज्वाइन किया, जहां से 1976 में उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया। Indian Institute of Management Kolkata यानी कि आईआईएम कोलकाता से पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री हासिल करने के बाद indira nooyi ने भारत में अपना करियर जॉनसन एंड जॉनसन से प्रारंभ किया और प्रोडक्ट मैनेजर के तौर पर कंपनी को अपनी सेवाएं दी। उन्होंने टेक्सटाइल फर्म मैटर बर्डसेल के साथ काम किया। इसके बाद इंदिरा ने 1978 में अमेरिका स्थित प्रसिद्ध येल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया, जहां से उन्होंने पब्लिक और प्राइवेट मैनेजमेंट का स्टडी किया। येल यूनिवर्सिटी से अध्ययन करने के दौरान उन्होंने बूज एलन हैमिल्टन में समर इंटर्नशिप भी किया। सन 1980 में उन्होंने येल से अपनी मैनेजमेंट स्टडी पूरी की। म्यूजिक बैंड में बजाया करती थी गिटार। ये एक म्यूजिक बैंड का हिस्सा रही। इस बैंड में वो गिटार बजाया करती थी। इसके अलावा वो गर्ल्स क्रिकेट टीम की भी सदस्य रही। ये बचपन से ही पढ़ाई में बहुत तेज थी। अपनी प्रखर बुद्धि की वजह से ही इंदिरा आईआईएम कोलकाता में दाखिला लेने में सफल रही। जॉब स्टडी करने के बाद नूई ने अमेरिका में कार्य करने का फैसला किया और बोस्टन कंसल्टेशन ग्रुप ज्वाइन कर लिया और मोटोरोला और एशिया ब्राउन बॉवरी जैसी कंपनियों में महत्वपूर्ण पदों पर कार्य किया। इंदिरा ने वर्ष 1986 टू 1990 के बीच मोटोरोला कंपनी में कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजी के उपाध्यक्ष के तौर पर कार्य किया और मोटोरोला के ऑटोमोटिव और इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स के विकास की जिम्मेदारी संभाली। जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी में प्रोडक्ट मैनेजर के तौर पर काम किया। इस नौकरी के दौरान उन्होंने बहुत बड़ी जिम्मेदारी और चुनौती भी मिली। दरअसल इस दौरान उन्हें भारत में स्टेफ्री की सैनिटरी नैपकिन को लोगों के बीच पहुंचाने की जिम्मेदारी मिली। इसी दौरान भारत में महिलाओं से जुड़ी स्वच्छता के बारे में विज्ञापन करना प्रतिबंध था। ऐसे में इंदिरा के लिए यह बेहद मुश्किल था कि वो कैसे इसे भारतीय महिलाओं के बीच लेकर जाएं, लेकिन इंदिरा ने इस मामले में बेहद अच्छा प्रदर्शन किया। वो किसी तरह इसे कॉलेज और स्कूल की लड़कियों के बीच लाने में सफल रही और ऐसे बन गई PepsiCo की पहली महिला CEO. इंदिरा ने समय के साथ कई नौकरियां बदली। साल 1990 में उन्होंने एबीबी कंपनी में बतौर वाइस प्रेसिडेंट काम किया। साल 1994 तक उन्हें कई कंपनियों ने अपने साथ काम करने के ऑफर दिए। इसी साल PepsiCo कंपनी के तत्कालीन CEO ने उन्हें अपनी कंपनी में आने का ऑफर दिया। इस ऑफर को तो वो मना ही नहीं कर पाई। उन्होंने PepsiCo में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट का पद संभाला। साल 2001 आते आते उन्हें सीएफओ और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में भी शामिल कर लिया गया। इंदिरा ने एक जगह यह बताया था कि जब वो इस खुशखबरी को अपनी मां को सुनाने गई तो उन्होंने कहा, मां आपके लिए मेरे पास एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। उनकी मां बदले में कहती है कि पहले जाओ, कल के लिए दूध ले आओ। साल 2006 में वो PepsiCo कंपनी की CEO बन गई। भारतीय मूल की indira nooyi 12 सालों से PepsiCo की प्रमुख थी। indira nooyi व्यापार जगत में टॉप पर पहुंचने वाली चुनिंदा महिलाओं में शामिल है। वो 24 सालों से pepsi के साथ जुड़ी हुई। साल 2006 में indira nooyi के कमान संभालने के बाद से PepsiCo के शेयर प्राइस 78% गेन हुए थे। PepsiCo become loss. indira nooyi ने pepsi के CEO बनने के बाद कई उतार चढ़ाव देखे, लेकिन इनमें से एक PepsiCo को बहुत लॉस उठाना पड़ा। अमेरिका में PepsiCo के ऊपर आरोप लगाया गया कि pepsi में बहुत सारे शुगर कंटेंट मौजूद है, इससे लोग बीमार भी पड़ सकते हैं। इस आरोप के बाद indira nooyi ने नया डिसीजन ले लिया और कंपनी को तीन सेगमेंट में बांटा गया। फर्स्ट सेगमेंट में फन फॉर प्रोडक्ट निकाला, इसमें पोटैटो चिप्स, रेगुलर pepsi मिलती थी। सेकंड सेगमेंट में बेटर फॉर यू प्रोडक्ट बनाया, इसमें डाइट और लो फैट रिलेटेड प्रोडक्ट बनाया गया। थर्ड सेगमेंट में गुड फॉर यू सेगमेंट बनाया, इसमें क्वेकर ओट्स, मिल्क जैसे प्रोडक्ट बनाए। pepsi ने फन प्रोडक्ट से ज्यादा गुड फॉर प्रोडक्ट में फोकस किया और इसी के साथ pepsi ने बहुत सारे प्रोडक्ट को लॉन्च किया। आज इनके 70% income better for you and good for you product से आता है। आज इंदिरा का नाम पूरा विश्व जानता है। उन्होंने बेशक समाज में खुद को इस दर्जे पर पहुंचा।
कर साबित किया कि स्त्रियां किसी से कम नहीं होती। वो दो बेटियों की मां भी है, जिसने अपने घर परिवार के साथ अपना करियर भी हमेशा संतुलित रखा। साल 2007 में उन्हें भारत का प्रतिष्ठित पद्म भूषण सम्मान भी दिया गया। भारत में PepsiCo कंपनी के कौन से प्रोडक्ट बिकते हैं? इंदिरा ने इंडस्ट्री के चैलेंजेस का सामना करते हुए कंपनी को फ्रीटोले यूनिट को आगे बढ़ाया। चीतोज और माउंटेन ड्यू जैसे फ्लैगशिप ब्रांड लॉन्च करवाए। उनके अधिकार के टाइम पर PepsiCo ने ह्यूमस और कॉम्बुचा जैसे ड्रिंक बनाए। पिछले 11 सालों में कंपनी ने शेयर होल्डर्स को 162% रिटर्न दिया। 2006 में रेवेन्यू 35 अरब डॉलर था, जो पिछले साल 63.5 अरब डॉलर पहुंच गया। सन 1965 में स्थापित Pepsi ब्रांड अपने ड्रिंक्स और स्नैक्स रेंज की वजह से दुनिया भर में छाया हुआ है। भारतीय बाजार में Pepsi ने सन 1989 में अपने पांव जमाने शुरू किए। Pepsi की सॉफ्ट ड्रिंक कैटेगरी के मुख्य brand Mirinda, seven up, Mountain Dew, Revive और स्लाइस है। Pepsi ब्रांड के अंडर ही Aquafina mineral water, Tropicana fruit juice, Gatorade energy drink आते हैं। भारतीयों में मसालेदार स्वाद की पसंद को ध्यान रखते हुए Pepsi ने अपने स्नैक्स रेंज को रीइन्वेंट करके मार्केट में पेश किया। PepsiCo स्नैक्स कैटेगरी में कुरकुरे, लहर नमकीन, लेज चिप्स, अंकल चिप्स साल दर साल मार्केट लीडर बने हुए हैं। सन 2006 में भारतीय बाजार में आए Quaker brand oats, Nutri poha, Nutri upma Pepsi के सफल ब्रांड्स में से एक है। indira nooyi का वेतन। सन 2011 में PepsiCo के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ceo के तौर पर indira nooyi को वेतन के रूप में लगभग 1.7 करोड़ अमेरिकी डॉलर दिया गया। सन 2014 तक उनका वेतन बढ़कर लगभग 1.9 करोड़ अमेरिकी डॉलर हो गया था। पुरस्कार और सम्मान। सन 2008, 9, 10, 11, 12, 13 और 2014 में फोर्ब्स पत्रिका ने उन्हें 100 सबसे अधिक प्रभावशाली व्यक्ति में रखा। सन 2006, 7, 8, 9 और 2010 में फॉर्च्यून पत्रिका ने indira nooyi को व्यवसाय के क्षेत्र में सबसे प्रभावशाली महिला की सूची में स्थान दिया। सन 2008 में US News and World Report ने उन्हें अमेरिका के सबसे बेहतरीन नेताओं की सूची में रखा। व्यक्तिगत जीवन। indira nooyi राजकुमार नूई से विवाहित है। नूई दंपति की दो बेटियां हैं जो ग्रीनविच कनेक्टिकट में रहती हैं। उनकी एक बेटी एक करंटली येल विश्वविद्यालय में मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रही हैं। उनकी बड़ी बहन चंद्रिका कृष्णमूर्ति टंडन एक प्रसिद्ध गायिका हैं। आपको indira nooyi और PepsiCo कंपनी के किस चीज के बारे में पता नहीं था, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो आपके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिए क्योंकि इससे हमें और ज्यादा वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। आपने indira nooyi के और PepsiCo कंपनी के बारे में तो जान लिया, लेकिन आपको पता है अडानी ग्रुप कितना बड़ा और क्या-क्या प्रोडक्ट बनाता है? कैसे अडानी ने जीरो से वर्ल्ड फोर रिचेस्ट मैन बना? जानने के लिए इस वीडियो को देखिए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके रिलेटेड कहीं और वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप हमारी कोई भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते तो हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इनकेस आपको यूट्यूब से हमारा वीडियो अपलोड होने का नोटिफिकेशन नहीं मिला तो टेलीग्राम से आपको वीडियो अपलोड होने का पता चल जाएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जरूर चेक कीजिए।